नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ और सज्जनों, धनु राशि वालों के लिए ये अक्टूबर का महीना किस प्रकार का रह सकता उसकी जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं। तो धनु राशि के सबसे पहली बात यह है, मंगल 20 तारीख तक आपके सप्तम स्थान में रहेंगे। यहाँ तक तो पति पत्नी के बीच में भी कुछ विवाद संभव है, लेकिन 20 तारीख के बाद ये जो है अष्टम स्थान में चले जाएंगे। कोई आकस्मिक रूप से अब कोई घटना घटित हो सकती है तो उसके प्रति आपको सावधान रहना हो। बृहस्पति छठे स्थान में है, शत्रुओं से तालमेल बना करके उसके अंदर समझौता आपका होगा। कोई भी कार्य आपका रुका हुआ है वो पूरा होगा। राजकीय कार्य आपके संपन्न होंगे। आर्थिक स्थिति आपकी सुदृढ़ रहेगी। राहु आपके चौथे स्थान में, कोई प्रॉपर्टी का विवाद सामने आ सकता है, माता का स्वास्थ्य गिर सकता है या माता के प्रति शोक की उत्पत्ति हो सकती है और राजकीय कामों के अंदर, व्यापारिक कामों के अंदर कई अड़चने आपको जो है प्राप्त हो सकती। शनि आपके तृतीय स्थान के अंदर है, तीसरे स्थान में अपने राशि में बैठे हुए शनि अच्छा विजय दिलवाने वाले हैं, अच्छी जो है स्थिति बनाने वाले हैं, पराक्रम को बढ़ाने वाले हैं। लेकिन ये बृहस्पति, ये शनि यहाँ पर बैठ करके विद्यार्थियों के लिए विशेष करके ध्यान देने योग्य ये समय रहेगा, क्योंकि वो आलसी हो जाएंगे, प्रमादी हो जाएंगे और आज का कार्य कल पर जो है छोड़ने वाले हो जाएंगे या कर लूंगा ऐसी स्थिति उनकी बन जाएगी, तो ये उनके नुकसान का कारण बन सकता है। अब मैं आपको दैनिक राशिफल देने का प्रयास कर रहा हूं। एक तारीख ये आपके लिए, एक तारीख दो तीन चार पाँच छह, ये कंटिन्यू जो है आपकी सात ये छह दिन आपके लिए बहुत ही बढ़िया है। कारोबार के लिए, यात्रा के लिए, नौकरी के लिए या किसी भी जो है अटके हुए कार्य के लिए ये आपके लिए बहुत बढ़िया है, इसका लाभ उठाइए। सात आठ तारीख ये आपके लिए ठीक नहीं रहेगी, इसमें कहीं इन्वेस्टमेंट ना करें वरना नुकसान हो सकता है। नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, तो नौ से लेकर पंद्रह तारीख तक आपके घर में, गृहस्थ में, हर जगह पर आपका जो है अच्छा माहौल और अच्छा जो है आप सुकून देखेंगे और इसमें घर परिवार और धन की वृद्धि होगी। अब आप सोलह सत्रह तारीख को थोड़े से चिंताजनक रह सकते हैं, तो उसका ध्यान रखिएगा। अठारह उन्नीस तारीख में विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया है, कोई भी एग्जाम देने वाले हैं, इंटरव्यू देने वाले हैं, उनके लिए बहुत बढ़िया है, बाकी सबके लिए बढ़िया। बीस इक्कीस तारीख में किसी विवाद में आप फंस सकते हैं, इसलिए इसका जो है आपको ध्यान रखना होगा। बाईस तेईस तारीख आपके लिए बहुत ही बढ़िया है, चाहे आप व्यापारी हैं, गृहस्थी हैं, पति पत्नी के बीच, दो पार्टनरों के बीच, प्रेमी प्रेयसी के बीच अच्छे संबंध, अच्छा तालमेल इस समय पर बनेगा। चौबीस पच्चीस तारीख स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं रहेगी, उसका ध्यान रखें। बाकी फिर छब्बीस तारीख से लेकर के इकतीस तारीख तक का टाइम आपका बढ़िया ही बढ़िया है। जो भी रुका हुआ कार्य है वो पूर्ण होगा और उसके लिए जो भी भागदौड़ आपको करनी है, मेहनत करनी है करके और आपको जो है पूरा करें। आकस्मिक लाभ भी आपका होगा, कहीं आपका जो है पद वृद्धि भी आपको हो सकती है, प्रमोशन भी आपका हो सकता है। ये जानकारियां हमने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों से संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और जो भी कुछ आप जानना चाहते हैं वो जान करके लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।